question है आपका, रिक्त स्थान पर कौन सा पद आएगा, ये आपको फाइंड आउट करना है। दी गई letter series में यहाँ पर ये कितने लेटर मिसिंग है, पाँच लेटर आपके मिसिंग है, ये पाँचों लेटर आपको फाइंड आउट करने हैं। तो इसके लिए सबसे पहले क्या करेंगे, नंबर ऑफ लेटर यहाँ पर काउंट करेंगे। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह। तो तेरह आपके यहाँ पर लेटर हो गए जो कि आपको क्या है, गिवन है, और पाँच लेटर क्या है आपके मिसिंग है। तो टोटल नंबर ऑफ लेटर कितने हो जाएँगे, तेरह और पाँच कितने हो जाएँगे, अट्ठारह हो जाएँगे। तो अट्ठारह लेटर यहाँ पर आपके पास में हो जाएँगे। तो हम यहाँ पर देखते हैं जो लेटर है उनको हमें तीन तीन लेटर के ही छः सेट में डिवाइड कर देते हैं। कितने सेट में, छः सेट में, ताकि इन्हें कंपेयर करके काफ़ी इजी तरीके से इसे हमें सॉल्व कर सकें। तो सबसे पहला हमारा सेट बन जाएगा ए खालिस्तान सी, उसके बाद में सेकंड सेट बन जाएगा ए बी खालिस्तान, उसके बाद में हमारा सेट बन जाएगा खालिस्तान बी खालिस्तान, और उसके बाद में सेट बन जाएगा ए बी सी, और उसके बाद में सेट बन जाएगा ए खालिस्तान सी, और उसके बाद में आपका सेट बन जाएगा ए बी सी। तो ये सेट नंबर फर्स्ट हो गया, ये सेट नंबर टू हो गया, ये आपका सेट नंबर थ्री हो गया, ये सेट नंबर फोर हो गया, ये सेट नंबर फाइव हो गया, और ये सेट नंबर सिक्स हो गया। तो यहाँ पर हमें सबसे पहले देखते हैं जो आपका सेट नंबर फोर है उसमें हम देखते हैं ए आपका एक बार है, बी आपका एक बार है, सी भी आपका एक बार है। इसी प्रकार ही सेट नंबर जो सिक्स है उसमें ए एक बार है, बी भी एक बार है और सी भी एक बार है। मतलब ए बी और सी कितनी कितनी बार है, एक एक बार है। तो सबसे पहले वाले सेट को हमें चौथे वाले सेट से कंपेयर करते हैं। तो यहाँ पर ए, ए और सी तो भरा हुआ है, मिसिंग क्या है यहाँ पर आपका बी यहाँ पर मिसिंग है। इसी प्रकार से सेट नंबर दो और ए चार को आपस में कंपेयर करते हैं तो ए और बी तो आपका भरा हुआ है, मिसिंग क्या है, सी है। इसी प्रकार सेट नंबर थ्री और फोर को कंपेयर करते हैं तो ओनली बी यहाँ पर भरा हुआ है, मिसिंग क्या है आपका, ए और सी यहाँ पर मिसिंग है। इसी प्रकार सेट नंबर चार और पाँच को कंपेयर करते हैं तो यहाँ पर ए और सी तो भरा हुआ है, मिसिंग क्या है, बी है। तो सबसे पहले हमने क्या भरा, बी भरा, उसके बाद में हमने सी भरा, उसके बाद में हमने ए भरा, उसके बाद सी भरा, और सबसे लास्ट में हमने क्या भरा, बी भरा। तो आपकी सीरीज क्या बन गई, बी सी ए।
B C A C B, जो कि आपको ऑप्शन नंबर थ्री में गिवन है। तो ऑप्शन नंबर थ्री हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। है आपका जिसमें आपको बेमेल विकल्प का चयन करना है। इसके लिए चार ऑप्शन है ए बी सी डी आपको गिवन है। तो ये ऑप्शन में लिखा हुआ है आठ से सत्ताईस, बी ऑप्शन में लिखा हुआ है एक सौ पच्चीस से दो सौ सोलह, सी ऑप्शन में आपका लिखा हुआ है तीन सौ तैंतालीस से पाँच सौ बारह और डी ऑप्शन में आपका लिखा हुआ है एक हज़ार नौ से कितना लिखा हुआ है तेरह सौ इकतीस आपका लिखा हुआ है। तो इन्हें हम चेक करते हैं। तो आपका आठ क्या होता है, आठ आपका दो का क्यूब होता है। इसी प्रकार से सत्ताईस क्या होता है, तो सत्ताईस आपका तीन का क्यूब होता है। मतलब ये पहले दो का क्यूब किया, उसमें एक बढ़ाकर यहाँ पर तीन का क्यूब कर दिया, मतलब पहली संख्या का क्यूब है और सेकंड संख्या भी क्यूबिक के फॉर्म में है। इसी प्रकार से बी ऑप्शन को देखते हैं तो 125 क्या होता है, ये आपका पाँच का क्यूब होता है और 216 क्या होता है, ये आपका छः का क्यूब होता है। इसी प्रकार से हमें आगे यहाँ पर चेक करते हैं तो तीन सौ तैंतालीस क्या होता है, तीन सौ तैंतालीस आपका सात का क्यूब होता है। इसी प्रकार से 512 क्या होता है, 512 आपका आठ का क्यूब होता है। इसी प्रकार से हम आगे देखें तो 1331 क्या होता है, तो ये ग्यारह का क्यूब होता है। तो इससे पहले एक संख्या कम है, बोले तो दस का क्यूब आना चाहिए, मतलब संख्या हजार आनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर एक हज़ार नौ लिखी हुई है। तो इस प्रकार से आपने देखा दो का क्यूब, तीन का क्यूब, पाँच का क्यूब, छः का क्यूब, सात का क्यूब, आठ का क्यूब। तो इसी प्रकार से दस का क्यूब और ग्यारह का क्यूब आना चाहिए, लेकिन ऑप्शन नंबर डी में ऐसा नहीं हो रहा, क्योंकि संख्या एक हज़ार नौ आ रही है जबकि संख्या एक हज़ार आनी चाहिए। तो इस प्रकार से डी हमारा बेमेल विकल्प हो जाएगा। number series का आपको क्वेश्चन गिवन है जिसमें one two three five eight और उसके बाद में क्वेश्चन मार्क है और क्वेश्चन मार्क का आपको माइन फाइंड आउट करना है, जिसके लिए चार ऑप्शन गिवन है ए बी सी डी। तो कैसे सॉल्व करेंगे, तो सबसे पहले हम देख पा रहे हैं अगर इसमें वन और टू को जोड़ दिया जाए तो हमारा कितना हो जाएगा, हम थ्री पर पहुंच जाएंगे। इसी प्रकार से हमें टू और थ्री को हम जोड़ दें तो किस पर पहुंच जाएंगे, हम फाइव पर पहुंच जाएंगे। इसी प्रकार से अगर थ्री और फाइव को जोड़ दिया जाए तो हम कितने पर पहुंच जाएंगे? हम आठ पर पहुंच जाएंगे। इसी प्रकार से अगर फाइव और एट को आपस में जोड़ दिया जाए तो हम कितने पर पहुंच जाएंगे? हम ग्यारह और आठ कितना होता है? ये हमारा तेरह होता है। तो तेरह पे हम पहुंच जाएंगे, जो कि हमारा क्वेश्चन मार्क है, उसका मान कितना आ जाएगा? तो इसका मान हमारा तेरह आ जाएगा। तो तेरह कितने पर है? ऑप्शन नंबर सी पर है, जो कि हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक बार वापस देख लेते हैं, जो दो संख्याओं का योग है वह तीसरी संख्या के बराबर है। मतलब एक और दो को अगर आप जोड़ोगे तो कितना आएगा? तीन आएगा। इसी प्रकार से आप दो और तीन को आपस में जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा? पाँच आ जाएगा। इसी प्रकार से आप तीन और पाँच को आपस में ऐड करोगे तो हम आठ पर पहुंच जाएंगे। इसी प्रकार से आप पाँच और आठ इन दोनों को जोड़ोगे तो आप क्वेश्चन मार्क पर पहुंच जाओगे। तो आठ और पाँच कितना होता है? तो ये हमारा तेरह होता है, जो कि ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
है जहाज जैसे कप्तान से संबंधित है, वैसे ही अखबार किससे संबंधित है? तो प्रकाशक, संपादक, मुद्रक और पाठक। तो जहाज को चलाने का काम कौन करता है? कप्तान करता है। वैसे ही अखबार को चलाने का काम कौन करता है? तो अखबार का संपादक ये काम करता है अखबार को चलाने का।
क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा दूसरों से संबंधित नहीं है? इसके लिए नीचे आपको चार ऑप्शन गिवन है, वीणा, बांसुरी, गिटार और सारंगी। तो इन चीज़ों को हमें कंपेयर करना है और चेकआउट करना है कौन सा इसमें डिफरेंट विकल्प गिवन है। तो सबसे पहले हम बात करें वीणा की, हम बात करें तो वीणा किस प्रकार का यंत्र है? तत्वाद्य यंत्र है, मतलब इसमें तार का प्रयोग किया जाता है। कुछ इस प्रकार की आपकी वीणा बनी होती है जिसमें तार लगाया जाता है और तार की सहायता से इसे बजाया जाता है। सिमिलर हम बात करें ऑप्शन नंबर टू, तो ऑप्शन नंबर टू जो गिटार है वो भी किस प्रकार का यंत्र है? तत्वाद्य यंत्र है। इसी प्रकार से सारंगी की हम बात करें तो सारंगी में भी तार लगा होता है, तो ये भी आपका तत्वाद्य यंत्र है। जबकि ऑप्शन नंबर थ्री है बांसुरी, ये आपके मुंह से बजाई जाती है। तो ये आपका किस प्रकार का यंत्र हो गया? सुषिर वाद्य यंत्र हो गया, क्योंकि इसे हमें फूंक देकर बजाते हैं, इस कारण से ये अन्य से भिन्न हो जाएगा, क्योंकि अन्य विकल्प आपकी तत्वाद्य यंत्र है, जबकि ये मुंह से बजाने के कारण सुषिर वाद्य यंत्र है। तो बांसुरी हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन है आपका, एक लड़के का परिचय कराते हुए एक लड़की ने कहा, यह मेरे मामा के पिताजी की लड़की का लड़का है। लड़की एवं लड़के में क्या संबंध है, ये आपको बताना है। इसके लिए आपको चार ऑप्शन गिवन हैं, तो इसे हम सोल्व करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले जो लड़का है उसे हम बॉय लिख देते हैं। बॉय का परिचय कराते हुए, बॉय का परिचय कौन करा रही है? गर्ल करा रही है, लड़की बोल रही है। लड़की क्या बोल रही है लड़के के बारे में कि मेरे मामा, जो इस लड़की का मामा है, यहाँ पर हम मामा बना देते हैं। मामा के पिता, जो लड़की का मामा है उसके हम पिताजी यहाँ पर बना देते हैं। पिता की लड़की, जो पिताजी की जो लड़की है, यहाँ पर हम लड़की बना देते हैं, पिताजी की का लड़का है। ये जो लड़का है वो मेरे मामा के पिता की लड़की का लड़का है। इस प्रकार से आपका रिलेशनशिप दिया गया है और ये रिलेशनशिप हमने यहाँ पर बना लिया है। फिर पूछा गया है लड़की और लड़के में क्या रिश्ता है, मतलब इस गर्ल और इस बॉय का आपस में क्या रिश्ता है, ये आपको बताना है। तो यहाँ पर हमारा रिलेशनशिप आ गया, जो लड़की है लड़की का मामा, मामा जो है मामा का पिता, मामा का पिता क्या हो जाएगा? लड़की का नाना हो जाएगा। क्या हो जाएगा? नाना हो जाएगा। तो जो नाना है, नाना की बेटी क्या हो जाएगी? लड़की की माँ हो जाएगी, क्योंकि कहा गया है मामा का पिता और जो पिता है पिता की लड़की, पिता की लड़की क्या हो जाएगी? लड़की की माँ हो जाएगी। तो ये तो माँ का बेटा हो गया और ये माँ की बेटी हो गई। तो एक ही माँ से उत्पन्न बेटे और बेटी क्या हो जाते हैं आपस में? भाई बहनें हो जाते हैं। तो पूछा गया है लड़की का लड़के से क्या संबंध है? तो बहन भाई का संबंध है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू हमारा करेक्ट हो जाएगा।